नमस्कार दोस्तों, तो आज इस वीडियो लेक्चर का जो हमारा टॉपिक है that is the basics of complex basics of complex analysis. तो हमें कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की पहले तो फंडामेंटल जो है उनको हमें समझना है और फिर हम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप अपने आइडिया को डेवलप करते जाएंगे और फिर इनकी जो और डिटेल्ड एनालिसिस है कि जिसमें कि इंटीग्रेशन आता है, रेसिड्यू का एनालिसिस है, बहुत कुछ है जो कि कॉम्प्लेक्स में हम लोगों के सामने है जिसको कि हम लोग देख सकते हैं। तो शुरुआत हम शुरू से करते हैं। देखो, इसकी जो ये वर्ड है कॉम्प्लेक्स के ऊपर हमेशा से डिबेट रहा है कि whether it is a good word और सही वर्ड है कि नहीं। ऐसा तो नहीं कि हम लोगों ने किसी ऐसे वर्ड को अपने साथ कैरी कर रहे हैं जो कि हमें नहीं करना चाहिए। तो पहले तो हम समझ लें कि कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की मैथमेटिक्स में इम्पोर्टेंस क्या है। तो एक तो ये है कि कॉम्प्लेक्स एनालिसिस जो है ये एक बहुत ही एक ब्यूटीफुली एलिगेंट किस्म की एक ब्रांच है। मतलब इसमें बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट हैं जो कि जो कि हमारे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस जो होती है, मैथमेटिकल प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस जो होती है, उनको बहुत ही अच्छे से रिड्यूस कर देती हैं, उनको किसी ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट कर देती हैं जिनकी एनालिसिस करना हमारे लिए आसान होता है। तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस भले ही एक नाम है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, लेकिन ये ईज़ कर रही है, ये हमको सरलता प्रदान कर रही है। तो इसको कॉम्प्लेक्स कहना, इसके तो हिस्टोरिकल उसका कुछ रीजन है जिसकी वजह से हमको कॉम्प्लेक्स कह रहे हैं, लेकिन इस एनालिसिस ने हमको एक ऐसा मैथमेटिकल फ्रीडम दिया है जिससे हम अपनी प्रॉब्लम्स को, मैथमेटिकल प्रॉब्लम को एक स्केल डाउन कर देते हैं और बहुत अच्छे से, बहुत ही एक्यूरेसी के साथ उन प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो it is also a very powerful method जिसकी सहायता से हम mathematical exercises, mathematical activities perform कर सकते हैं एफिशिएंट के साथ, with more accuracy, with less chances of गड़बड़ी के इसके। तो it is a very important tool in the mathematical science. Science mathematical science है, इंजीनियरिंग है, जहाँ कहीं भी मैथमेटिकल एनालिसिस की हम बात करते हैं वहाँ पर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट की तरह से, एक टूल की तरह से आता है हमारे सामने। अच्छा, अब अगर सवाल कहें कि इसको डिस्कवर किसने किया था, देखो भाई, इसकी डिस्कवरी का तो हम श्रेय किसी सिंगल पर्सन को तो नहीं दे सकते। अगर बात करें हम लिबनिज की, तो लिबनिज ने सबसे पहली बार इस तरह का एक आइडिया दिया था कि under root minus one is equal to I. अब ये जो आई उन्होंने कहा था, तो उन्होंने वहाँ पर सबसे पहली बार उन्होंने वो बो, बोला था कि it is something in between the reality and non reality, it is an amphibian of something, एक उनका स्टेटमेंट था, आगे हम लोग देखेंगे। तो वहाँ से वास्तविकता और अवास्तविकता के बीच का एक नंबर खोजना लिबनिज के द्वारा, वहाँ से ये जो वर्ड है इमेजिनरी, या इसको कुछ लोगों ने शुरू में इम्पॉसिबल नंबर कहा कि let us say it is impossible number. Impossible मतलब जो है भी और नहीं भी, जो है, होने और ना होने के बीच में है। तो but that word was not not very acceptable. हम कहें no this is impossible number, impossible number, but imaginary भी तो एक तरह से वही सेंस शो करता है, इम्पॉसिबिलिटी का है इमेजिनरी। लेकिन अगेन यही है कि मतलब फिलोसफी का, because Leibniz was a very good philosopher, great philosopher, तो फिलोसफर्स ये कहते हैं कि इम्पॉसिबल मीन्स आप सोच भी नहीं रहे हो कि वो संभव है। ये this is the inherent meaning of impossible. असंभव, असंभव मतलब जिसकी संभावना ही नहीं है, सपनों में भी संभावना नहीं है, ऐसा कुछ। इमेजिनरी मतलब जो है हमारे सपनों में है, जो हमारे कल्पनाओं में है। तो इसलिए impossible number is not a very good word, imaginary is a much better word. और ये तो फिलोसफिकल लेवल पर रहा, लेकिन बहुत ज़्यादा इस पर वहाँ से आगे मैथमेटिकली वहाँ उसका काम नहीं हुआ। इसमें जो अगला बड़ा फिगर आता है, I will again say the Leonardo Euler. तो आयलर जो होते हैं, आयलर इसमें एक बहुत बड़ा फिगर होते हैं। हम आ, हम आयलर की इक्वेशन पढ़ते हैं। आयलर इक्वेशन जो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की इक्वेशन है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की जो बेसिक इक्वेशन है कि ई की is equal to I pi is equal to one, this is the Euler equation. तो हम इस आयलर इक्वेशन को पढ़ते हैं। तो आयलर जब अपनी इक्वेशन लेते हैं तो वो बहुत कुछ करते हैं। देखो मैथमेटिक्स में कुछ बड़े ही फैसिनेटिंग नंबर है। Pi, pi is a very fascinating number, इसकी अपनी कहानी। इमेजिनरी नंबर अपने आप में बहुत ही fascinating. Exponential is another very fascinating number. ये इक्वेशन देखो, why this is called one of the greatest equation in mathematics, because ये तीनों खतरनाक क्रांतिकारी किस्म के जो मैथमेटिकल सिंबल्स हैं उन सबको आपस में यूनाइट करता है। और किसके बराबर यूनाइट करता है? Just one. You can, मतलब आप सोचो कि पाई, आई एंड ई, ये सारे इंपॉर्टेंट नंबर मैथमेटिक्स के जब आपस में खास तरीके से एमलगमेट होंगे तो क्या देंगे? वन। मतलब this is the, this is, this shows the philosophy of this whole world. कितनी भी बड़ी बड़ी यात्राओं पे आप चले जाओ, कितना भी बड़ा बड़ा कर लो, आखिरी में आप एकाकी पे ही आकर के रुकोगे। आखिर में आपकी गति एकाकी, यूनिटी, एक सिंगुलर पॉइंट पर, एक सिंगुलरिटी पर आप कन्वर्ज हो जाओगे। अब इस फिलॉसफी से हम जीवन, मृत्यु, अर्थ, काम, मोक्ष, जो भी कुछ जोड़ना चाहें वो तो हमारे दिमाग की उड़ाने हैं, जोड़ सकते हैं, but this is a very fascinating equation. तो अगर मैं बात करूं कि uh, इसमें क्या था, तो आयलर, आयलर जो थे उन्होंने ये एक तो ये इक्वेशन खोजी, इसी के साथ साथ चूँकि पाई इज़ इटसेल्फ एक एंगल है और एंगल है थीटा है, तो एक ई की पावर आई थीटा जो है ये एक फार्मूला है आयलर के ही द्वारा दिया गया। तो ये एक्सपोनेंशियल, इमेजनरी और ट्रिग्नोमेट्रिक, ट्रिग्नोमेट्रिक जो फंक्शन होते हैं उनके बीच का इंटर रिलेशन शो कर रहा है। It is another very important formula. उसके बाद आयलर के बाद का जो समय रहा है या उनके समय भी में, में जो रहा है, अगर हम कॉम्प्लेक्स के डेवलपमेंट की बात करें तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के डेवलपमेंट में तीन फिगर्स हैं, तीन मैथमेटिशियन हैं जिनका बहुत बड़ा योगदान है। पहला तो है आर्थर कॉशी। आर्थर कॉशी जो है ये सत्रह सौ नवासी से लेकर के अट्ठारह सौ सत्तावन तक का इनका समय है। हम मेनली अभी जो पढ़ेंगे, हम जो एनालिसिस, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को जो पढ़ रहे हैं, तो जो हम अप्रोच अडॉप्ट कर रहे हैं वो मेनली कॉशी की डेवलप की हुई अप्रोच है। तो ही इज़ वेरी, मतलब a very prominent figure in the complex analysis. उसके बाद आते हैं के वाइस्ट्रास। के वाइस्ट्रास जो होते हैं ये हमको एक सीरीज, सीक्वेंस, कन्वर्जेंस, इन सारी चीज़ों का जानकारी देते हैं। तो हम वो series, sequence, convergence, direct deconvergence और वो सब चीज़ों को अप्लाई करते हैं अपने कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में। और ये है हमारे पास अठारह सौ पंद्रह से लेकर के अठारह सौ सत्तानबे तक। और उसके बाद एक और फिगर है जिसको कि हम नहीं निगलेक्ट कर सकते हैं, that is the Riemann, another very great figure, very Gauss के स्टूडेंट, अठारह सौ छब्बीस से लेकर के अठारह सौ छाछठ। ये, ये जो हम लिख रहे हैं समय, ये इनके जीवन का समय है जब ये मरे, जीवन रहे जितने समय में रहे। तो रीमन का काम क्या था? रीमन जो है, चूँकि वो गॉस के स्टूडेंट थे और Gauss was, you, you maybe you know that Gauss गणित की दुनिया के ऐसे बेताज बादशाह रहे हैं। शायद आइंस्टीन, अगर हम फिजिक्स में कहते हैं Einstein is one of the greatest mind in the physics, then Gauss is not less than the Einstein और न्यूटन या जिसकी भी जो भी बड़ा फिगर आप इक्विवेलेंस करना चाहो तो गॉस उसमें इक्विवेलेंसी में आते हैं। रेमान उनके बहुत बहुत बेहतरीन स्टूडेंट रहे हैं और रेमान को गॉस ने ज्योमेट्री की तरफ ट्रेन किया था। तो रेमान ज्योमेट्री में बहुत काम है, Riemannian geometry, Euclidean geometry, Riemannian geometry पढ़ते हैं। तो रेमान ने जब कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को देखना शुरू किया तो उन्होंने कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के ऊपर ज्योमेट्री अप्लाई किया। तो जब हम कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का जो भी ज्योमेट्रिकल वर्जन समझ रहे हैं, जो भी ज्योमेट्रिकल वर्जन पढ़ रहे हैं, जो भी ज्योमेट्रिकल वर्जन अडॉप्ट करे हैं, वो सारा geometrical version, most of the geometrical version Riemann का डेवलप किया हुआ है। तो जहाँ भी हम ज्योमेट्रिकली आएंगे, हम, हम कॉन्फॉर्मल मैपिंग और ये सब चीज़ें देखेंगे तो वहाँ पर हम रीमान को याद करेंगे।
तो जो सिस्टमेटिक थ्योरी है इसकी, जो पूरी सिस्टमेटिक थ्योरी है कि कैसे हम सिस्टमेटिक रूप से उसके रूट्स की बात करें, फिर सिस्टमेटिक रूप से उसका उसकी कंटिन्यूटी की बात करें, फिर सिस्टमेटिक रूप से डिफरेंशिएबिलिटी की बात करें, फंक्शन के एनालिटिक की बात करें, कॉसी रिमान कंडीशन की बात करें, तो ये सब कुछ वहाँ से आएगा जो कि हम फॉलो करेंगे। वास्ट्रास जो थे वो उन्होंने पावर सीरीज़ मेथड जो था वो इसके अंदर इंट्रोड्यूस किया था, यानी एक तरह से आप कह सकते हो कि एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट जो था, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का जो एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट है, that was the introduce by the Weierstrass. And आखिर में जो ज्योमेट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू था, जो हमारा ज्योमेट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू है वो हमको देने में, हमारे लिए डेवलप करने में रेमन का बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो ये है हमारे पास कुछ, कुछ बेसिक इनिशियल से डिटेल हिस्टोरिकल, क्योंकि जैसे मैं, मेरा ये मानना है, जैसे हम, हम, अ, हिंदू संस्कृति में है कि जब भी हम किसी पूजा पाठ करते हैं तो हम जो देवता हैं उनका आवाहन करते हैं, उन देवताओं को हम नमन करते हैं अपना काम शुरू करने से पहले। तो अगर मैं कॉम्प्लेक्स एनालिसिस शुरू कर रहा हूँ तो मुझे, मेरे लिए ये ज़रूरी बनता है कि मैं उन लोगों को एक बार ज़रूर याद करूँ जिन्होंने अपने जीवन का बहुत, मतलब अपने जीवन को लगाया है इन सब चीज़ों को बनाने में, और ये चीज़ें जो उन्होंने बनाई हैं उससे हमें बहुत सरलता मिली है, उससे हमें बहुत ज़्यादा एक स्ट्रेंथ मिली है, हमारी मैथमेटिकल इंसाइट डेवलप होने में बहुत बड़े योगदान है और हमें उनको एक तरह से ट्रिब्यूट करना चाहिए। तो वो ये था डिस्कशन का ये हिस्सा। अब आते हैं हम अपने पास अपने इस कॉन्सेप्ट पे। सबसे पहले शुरू करते हैं, शुरू शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं what is the complex number. Again complex number की जो शुरुआत है ये बहुत पुरानी है, बहुत सारे लोगों ने इसमें कंट्रीब्यूट किया है। तो आप ये कह सकते हो कि complex number is a number which is a collection of two type of number. One is a real part and this whole thing is called the imaginary part. This is the imaginary part और इसको सिंबलाइज करते हैं जेड से। लेकिन ख़ास बात यह है कि जो हमारे पास इमेजिनरी पार्ट है, इमेजिनरी पार्ट है, उस पार्ट में कौन-कौन है, आई टाइम वाई है। यहाँ पर जो आई है ये अपने आप में एक इमेजिनरी नंबर है, तो इमेजिनरी पार्ट में एक इमेजिनरी नंबर खुद है और जो वाई है वो अपने आप में रियल नंबर है। इसका मतलब है एक्स और वाई ये दोनों रियल डोमेन, रियल नंबर के डोमेन की चीज़ें हैं। ये जो आई है this is the imaginary number, और जैसा कि लिबनिज ने कहा था I is nothing but under root minus one.
तो ये आपके पास यहाँ से आ जाता है। तो आप ये कहोगे कि अगर हम अब अब यहाँ पर एक और लोग आते हैं, आर्गलैंड, आर्गैंड आते हैं और भी वेसल्स करके लोग आते हैं। ये लोग भी क्या थे उस ज़माने में, कुछ पब्लिकेशन कर रहे थे, कुछ लिख रहे थे। जैसे इसमें से एक मैथमेटिशियन कहेंगे, आई थिंक वेसल करके थे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक तरह से डच, डच वो एक डच थे, तो डच थे और उन्होंने एक पेपर पब्लिश किया था। वो पेपर उन्होंने अपनी एकेडमिया में पब्लिश किया था। जैसे डच एकेडमिया थी उस समय, ये बात है न्यूटन के पहले की या न्यूटन के ज़माने की, न्यूटन के लगभग ज़माने की, सत्रह सौ कुछ में। तो डच एकेडमी में उन्होंने एक पेपर पब्लिश किया और वो जिस एकेडमियम एकेडमिया में, जिस एकेडमी में पेश करते हैं उसके शायद वो मेंबर नहीं होते, उस एकेडमी मेंबर नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद भी उनका पेपर इतना ज़्यादा इफेक्टिव होता है कि उनको एकेडमी अवार्ड देती है, स्कॉलरशिप देती है फॉर राइटिंग दैट पेपर. और वो शायद वेसल जो होते हैं, शायद वो पहले ऐसे व्यक्ति होते हैं जो एकेडमी से अवार्ड पाते हैं, although he is not the, he was not the member of the academia. फिर क्या हुआ, उनका पेपर अवार्ड हुआ, सब हुआ और पड़ा रहता है, वो बहुत सालों तक पड़ा रहता है। शायद शायद नब्बे साल बाद एक दूसरा कोई मैथमेटिशियन होता है, वो उस डच भाषा से उसको इंग्लिश में कन्वर्ट करता है, ट्रांसलेट करता है। तो जब वो उसको डच भाषा से इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं, तब दुनिया, जो अंग्रेजी बोलने वाली दुनिया है, जो कि पूरी दुनिया पे एक तरह से डोमिनेट कर रही थी, वो एक काम समझते हैं। और ये तब तक आयलर का ज़माना आ चुका होता है। तो आयलर के ज़माने तक आते आते या उसके लगभग और थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं, तब तक दुनिया वेसल के काम से परिचित ही नहीं थी, जो कि किसी और भाषा में लिखा गया था। फिर उस पर देखा जाता है, फिर वहाँ पर एक आर्गलैंड, आर्गेंड, आर्गेन करके एक और व्यक्ति होते हैं, उनकी, उनके ऊपर बात होती है, ये कौन है। तो फिर कहते हैं इन्होंने भी एक ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर देते हैं कि वो जो हम आज की डेट में एक वर्ड पढ़ते हैं ना, कॉम्प्लेक्स प्लेन, तो कॉम्प्लेक्स प्लेन का जो आइडिया था वो इन, इन आर्गेन का था, दिया गया आइडिया था। लेकिन आर्गन के बारे में बहुत कुछ हमें जानकारी नहीं मिलती। कुछ लोग कहना है कि आर्गन जो थे वो एक ऐसे ही शौकिया तौर से एक मैथमेटिशियन थे, बेसिकली वो कोई बुक पब्लिशर थे या बाइंडर थे, ऐसा कुछ था। और उन्होंने एक दौरान उन्होंने एक आइडिया दिया था एक डकार्टे काम पढ़ के कि जैसे डकार्टे ने एक कुछ बताया है वैसे चलो हम भी ये भी कुछ बताते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी, बहुत हिस्टोरिकली कुछ खोजबीन चली तो कुछ पीछे के रूट मिले हैं। लेकिन आज की डेट में हमारे लिए ज़रूरी ये है जानना कि व्हाट इज़ कॉम्प्लेक्स प्लेन, किसने भी खोजा, कैसे भी खोजा, क्या भी हुआ, but what is the meaning of the complex plane. तो कॉम्प्लेक्स प्लेन का जो आइडिया है जिसको कि लोगों ने अडॉप्ट किया, इवन जाहिर सी बात है इसमें गॉस का भी काफ़ी रोल है। गॉस ने इस चीज़ को पढ़ा और उन्होंने इस चीज़ को अडॉप्ट किया और बाद में बर्नार्ड रेमन को उन्होंने दिया, तो रेमन ने उसको और अच्छे से पॉलिश किया। उसमें ये है कि आप ऐसा करो आप एक प्लेन इमेजिन करो, प्लेन में एक ये एक्स एक्सिस है जो कि रियल एक्सिस है, ये रियल एक्सिस है, ये हमारी इमेजिनरी एक्सिस है, this is the imaginary axis. क्योंकि हम एक्सिस को ही इमेजिनरी कह चुके हैं, इसका मतलब है ये जो आई वाई नंबर है यहाँ पर हम ड्रॉ करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम जो वैल्यूज़ देंगे वो किसको देंगे, वाई को। जैसे वाई की वैल्यू 1 2 3 4 5 इस तरह दे रहे हैं। तो ये कैसे कह रहे हो कि ये इमेजिनरी एक्सिस में हम I one, I two, I three, I four क्यों नहीं कह रहे हैं? बिकॉज आई को, इसको हम ऑलरेडी इमेजिनरी एक्सिस कह सक चुके हैं, इसका मतलब इसके अंदर आई का रोल है, तो ये आई टाइम 1 ही है, आई टाइम 2 ही, आई टाइम 3 ही है। ऐसे यहाँ एक्स है, इस पे तो रियल वैल्यूज़ आपने दे दी। तो सपोज़ आपको एक्स प्लस आई वाई ये नंबर यहाँ पे शो करना है, तो आप ऐसा करो, रियल एक्सिस पर एक्स पॉइंट पाओ, यहाँ आ गए, और इमेजिनरी पे वाई, चलो जैसे मान लो three plus two five, sorry three plus I time five देना है, तो आपको 1 2 3 आप यहाँ जाओ, ठीक है, और उसके बाद 1 2 3 4 5 आप यहाँ आओ, तो ये जो पॉइंट होगा that represent the 3 plus I five. तो ये आई जो है ये ऑलरेडी इस एक्सिस के अंदर इंक्लूडेड है, इसके अंदर इमेजिनरी एक्सिस हम कह रहे हैं, तो इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो अगर हम यहाँ से एक शो करें तो हम एक, एक तरह से एक वेक्टोरियल फॉर्म जैसा कुछ शो कर सकते हैं। ओरिजिन है 0 0, वहाँ से हम शो कर रहे हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट को। तो किसी भी समय हम x प्लस आई वाई जो है इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो, अ, अब यहाँ पर जैसे अगर आपके पास कुछ है z is equal to x plus I y है, इसमें हम कुछ नाम देंगे, जैसे z है तो z, z के हम एक मॉडुलस ले लेंगे, मॉडुलस या कह लो उसका मैग्नीट्यूड, इसकी वैल्यू ले लोगे तो ये मॉडुलस कितना हो जाएगा, under root x square plus y square, इसका एक मॉडुलस हो जाएगा। तो एब्सोल्यूट वैल्यू जिसको अभी कह सकते हैं, तो एब्सोल्यूट वैल्यू जो होती है वो इस तरह से किसी कॉम्प्लेक्स के लेते हैं। तो आप देखते हो ना यहाँ पर, अ, इस तरह से आपके पास एब्सोल्यूट वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद फिर अगर अब यहाँ पर हम और डिटेल में अगर हम जाएँ, और हमें जाना भी पड़ेगा चूँकि हम बेसिक की बात कर रहे हैं, तो अब हम आर्गन प्लेन या गॉस प्लेन या कॉम्प्लेक्स प्लेन को थोड़ा डिटेल की तरफ ले जा रहे हैं। तो जैसे आप सोचें यहाँ पर कि आपके पास सपोज़ ये है एक plane, this is the real axis, this is the imaginary axis, okay. आपके पास ये कॉम-, ये नंबर है x प्लस आई वाई, और आपके पास ये एक, अ, एक तरह का वेक्टर है जो कि आर है, यानी कि ये मॉडुलस ऑफ जेड दिखा रहा है, ये मॉडुलस ऑफ जेड है। यहाँ पे देखो, यहाँ पर हम एक एंगल भी ड्रॉ कर सकते हैं, तो इस एंगल थीटा को हम कहते हैं आर्गुमेंट ऑफ, इसको कहते हैं argument of Z, short form में लिखते हैं आर्ग जेड, जेड लिख दिया। जनरली मैं जेड के ऊपर से कट लगा देता हूँ, आदत की बात है। तो ये रियल एक्सिस है, ठीक है, ये हमारी इमेजिनरी एक्सिस है, ये इमेजिनरी एक्सिस है, और ये इस तरह से हमने एक्स लिया है। तो इस हिसाब से ये जो प्लेन है इसको हम कई नाम से गु-, बुलाते हैं। जैसे कि हमने कहा था कॉम्प्लेक्स प्लेन, क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसको हम नाम दे देते हैं गॉस प्लेन, इसको हम नॉर्म दे देते हैं आर्गेंड प्लेन। ये सब इसके अलग-अलग नाम है, Gauss plane, Argand plane, complex plane, ये सारे सब इसके नाम हैं। और वो जो स्टेटमेंट था वो स्टेटमेंट मैं आपको लिख देता हूँ, जिसके बाद से इसको हमने इमेजिनरी एक्सिस कहना शुरू कर दिया था। वो स्टेटमेंट लिबनिज का था। जब लिबनिज ने अंडर रूट माइनस वन को आई कहा तो उन्होंने कहा था कि this is the amphibian, amphibian zoology का वर्ड होता है, amphibian between existence and non existence. This was the, this was the statement about this number by the Leibniz कि this under root minus one that is I is a amphibian between existence and non-existence. तो यहाँ से ओरिजिनेशन होता है और यहाँ से हम लोगों ने कॉम्प्लेक्स नंबर की बातें देखी हैं। अगर एल्जेब्रिक सिचुएशन की बात करें तो कुछ एल्जेब्रिक सिचुएशन, uh, जस्ट अ मिनट, अगर हम यहाँ पर कुछ एल्जेब्रिक सिचुएशन की बात करें तो कुछ प्रॉपर्टी हैं जो कि कॉम्प्लेक्स नंबर, अ, शो करता है। तो अगर हम बात करें एल्जेब्रा की, algebra of complex analysis, algebra of complex analysis, तो इसमें, अ, एक प्रॉपर्टी तो ये है कि, अ, ऐसा मैं लिख देता हूँ, the set of, the set of complex number, the set of complex number with addition, with addition यानी कि plus and multi with addition and multiplication मतलब dot operations, operations is a field. अब ये चीज़ अगर आपने ग्रुप थ्योरी और वो थोड़ा डिटेल में पढ़ा है या वहाँ तक पहुँचे हो तो ये स्टेटमेंट आपको समझ में आ रहा होगा कि हम किसी सेट को कब फील्ड डिक्लेयर करते हैं। जैसे हमारे पास होता है कि अगर आपके पास एक सेट है, सेट ऑफ एलिमेंट्स है, अगर वो सर्टेन प्रॉपर्टी शो करता है तो उसको क्लोजर प्रॉपर्टी कहते हैं। उसमें आइडेंटिटी और यूनिट और ये सब जोड़ते जाते हैं तो वो फिर ग्रुप की डेफिनेशन को फुलफिल करता है। फिर और उसमें प्रॉपर्टी जोड़ते जाते हैं तो वो, आ, फी, आ, अम, रिंग की प्रॉपर्टी को शो करता है, और उसमें प्रॉपर्टी जोड़ते जाते हैं तो वो फील्ड की प्रॉपर्टी को शो करता है। तो फील्ड की प्रॉपर्टी शो करने के लिए आपको दो ऑपरेशंस यहाँ पर बताने पड़ते हैं। तो अगर हम कॉम्प्लेक्स नंबर पर एडिशन का ऑपरेशन और मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन अप्लाई करें तो वो जो सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स होंगे they will, they will form a field. नहीं समझ में आ रहा है अगर आपको अभी इस बेसिस पर तो कोई बात नहीं, ये थोड़ी सी, अ, थोड़ी सी हायर चीज़ है, लेकिन ये जाननी ज़रूरी है क्योंकि this is a standard terminology. तो अगर हम, हम, अ, अब हम यहाँ पे बात करें तो इसका मतलब है कि, इसका मतलब है कि addition and multiplication, multi addition and multiplication are commutative. Addition और मल्टीप्लिकेशन जो होता है वो इसमें कम्यूटेटिव होता है। इसका मतलब है आपने Z one plus Z two कहा या Z two plus Z one कहा तो ये सब एक ही बात है। ये तो हो गया एडिशन के लिए commutation. Z one multiplied by Z two कह रहे हो या Z two multiplied by Z one कह रहे हो, this is the same thing, this is the commutation. दूसरा addition and again addition and multiplication are, are associative. Addition और मल्टीप्लिकेशन जो होते हैं वो क्या होते हैं, एसोसिएटिव होते हैं। इसका मतलब है आप Z one plus Z two बाहर जेड थ्री कर दें, is the same one Z one plus Z two plus Z three, या आप जेड वन जेड टू को मल्टीप्लाई करें जेड थ्री कर दें, या जेड वन को बाहर रख के जेड टू जेड थ्री को मल्टीप्लाई करें एक साथ, the same thing. Equation number, property number 3, additive identity is always present. अब बच्चों ये जो मैं कह रहा हूँ ना, ये सब फील्ड की प्रॉपर्टी ही कह रहा हूँ। अगर आपने फील्ड पढ़ रखा है या फील्ड पढ़ोगे आगे जाने वाले समय में अलजेब्रा वगैरह में, तो ये सब आपको कहोगे हाँ सर ये तो नॉर्मल सी बातें हैं जो आप बता रहे हो। तो आइडेंटिटी होता है, जैसे अगर आपके पास कोई फंक्शन जेड वन है तो वहाँ पर कोई ना कोई एलिमेंट ऐसा एग्जिस्ट करेगा जो कि जेड वन में जुड़कर जेड वन को वापस से रिप्रोड्यूस कर देगा। तो जैसे आइडेंटिटी प्रेजेंट होती है एडिशन के लिए, ऐसे ही multiplicative identity, multiplicative identity is also present. तो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी में कुछ ऐसा होता है, जैसे आपके पास z है और आप उसको मल्टीप्लाई कर रहे हो वन जीरो सब, यहाँ वन जीरो मतलब रियल पार्ट है, इमेजिनरी पार्ट नहीं है। इस तरह से कि जेड वन वापस से आ जाएगा, तो इसको मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी कहते हैं। पांचवा है कि ईच एलिमेंट, जो आपके पास एक ग्रुप बन, जो ये सेट फील्ड बन रही है कॉम्प्लेक्स नंबर की, तो each element has an additive, additive inverse. इसका एक, सभी एलिमेंट का एक एडिटिव इनवर्स होगा। तो इसका मतलब है अगर आपके पास एक्स वाई सेट है जिसमें कि है कुछ, तो वहाँ पर माइनस एक्स माइनस वाई कुछ होगा कि दोनों को ऐड करके आप वही आइडेंटिटी एलिमेंट पा जाओगे जो कि, जिसको कि हमने एडिशन के लिए डिफाइन किया था। तो एडिटिव इनवर्स मतलब होता है किसी नंबर से एक ऐसा नंबर जुड़ जाए कि दोनों का रिजल्ट आइडेंटिटी आ जाए, तो इसको हम एडिटिव इनवर्स कहते हैं। और छठा जो इसमें गुण है, छठा जो गुण इस फील्ड का होता है वो है मल्टीप्लिकेशन डिस्ट्री-, multiplication is multiplication is, recording कर रहे हैं, इज डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर एडिशन। ठीक है, multiplication is distributed over addition, यानी अगर आपके पास जेड वन है, आपके पास जेड टू है, आपके पास जेड थ्री है, तो ये वैल्यू जेड वन जेड टू हो जाएगा और जेड वन जेड थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम देखते हैं कि कुछ एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है इन कॉम्प्लेक्स नंबर्स का जो कि ये फॉलो करते हैं और बहुत ही स्ट्रांगली फॉलो करते हैं, जिसका बड़ा इम्पैक्ट होता है। तो यहाँ के बाद अब हम बात करेंगे इनकी और प्रॉपर्टी की कि कौन-कौन सी आइडेंटिटीज़ ये फुलफिल करते हैं। जैसे कि एक आइडेंटिटी जो इनके पास फॉलो होती है, स्वार्ट्ज आइडेंटिटी कहते हैं, ट्रायंगुलर आइडेंटिटी होती है जो कॉम्प्लेक्स नंबर हमेशा फॉलो करते हैं। तो अभी तो ये बेसिक का रहा है, आगे हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन सी आइडेंटिटीज़ होती हैं जो कि ये फॉलो करते हैं, और उस आइडेंटिटी के बाद फिर हम एक इनका आयलर के काम पे पहुंचेंगे जो कि उनका ये था कि कैसे आयलर ने उस कॉम्प्लेक्स नंबर वाला जो एनालिसिस था ई की पावर आई थीटा उसको कंप्लीट किया था, और फिर डिमॉइवर ने कैसे उसको जनरलाइज किया, और कैसे हम फिर आगे फर्दर कैसे हम उसको और यूटिलाइज कर सकते हैं डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को करने में। तो ये हमारा अगला टॉपिक होगा और उसमें फिर हम लोग ये सब चीज़ डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर अगली क्लास में। Have a nice day, take care, bye bye.